नमस्कार साथियों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। आज का 2023 का यह लेटेस्ट Notification है जो कि भारतीय रेलवे की ओर से आ चुका है। सो दोस्तों, पिछले वीडियोस में आप सबने काफ़ी कमेंट किए थे कि सर रेलवे के अंदर स्टेनोग्राफर की भर्ती कब आएगी। सो दोस्तों, आज फाइनली आप सबका इंतजार खत्म हो चुका है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं भारतीय रेलवे के अंदर आई लेटेस्ट स्टेनोग्राफर की भर्ती के बारे में, जो कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों स्टेनोग्राफर की पोस्टें रहने वाली है। सो दोस्तों, यहां पर आप सबका सीधा डायरेक्ट सिलेक्शन होगा, वो भी केवल इंटरव्यू के आधार पर। और एजुकेशन क्राइटेरिया की बात की जाए तो कम से कम दोस्तों आप 10वीं पास होने चाहिए, तभी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 10वीं पास हैं तो आज का यह वीडियो खास आप लोगों के लिए ही बनाया गया है। सो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें और ऐसे ही रोजाना अगर सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो आप देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, यानी ये रेलवे मंत्रालय की ओर से सीधी डायरेक्ट भर्ती है और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। सो बात करें आपका एग्जाम वगैरह कहाँ रहने वाला है, तो दोस्तों आपका जो इंटरव्यू रहेगा वो railway claims tribunal, railway station junction, old PRS building Varanasi में आपका रहेगा। 5 दिसंबर 2023 को आपका इंटरव्यू रहेगा सुबह 11 बजे, जहां पर दोस्तों आपको जाना है। आपकी जो नॉर्मली डॉक्यूमेंट वगैरह रहेंगे, 10वीं 12वीं की मार्कशीट हो जाएगी, मार्कशीट हो जाएगी और आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट हो जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो 10वीं मार्कशीट है वो हो जाएगा। और नॉर्मली आपका जो आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी आपके पास दोस्तों आपकी आईडी है और आपकी लेटेस्ट जो दो फोटोग्राफ वो आपको लेके 5 दिसंबर 2023 को जाना है दोस्तों वाराणसी में। और ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट रखी गई है W W W dot R C T dot Indian rail dot G O V dot in. यहाँ पर दोस्तों आप जो अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और बाकी फिर भी अगर आप कुछ डाउट्स रहते हैं तो आप हमें इसी वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। अब बात की जाए आपके एजुकेशन क्राइटेरिया की, तो दोस्तों इन्होंने साफ साफ लिख रहा है कम से कम आप जो है 10वीं पास होने चाहिए, साथ ही साथ आपको जो स्टेनोग्राफी का नॉलेज होना चाहिए, चाहे आप हिंदी है या अंग्रेजी। अगर आप हिंदी स्टेनोग्राफी के लिए अप्लाई करते हैं तो 80 शब्द प्रति मिनट शॉर्ट हैंड की डिक्टेशन रहेगी, 10 मिनट की डिक्टेशन रहेगी और 60 मिनट आपको ट्रांसक्रिप्शन का समय दिया जाएगा। वहीं इंग्लिश वालों को सेम रखा गया, बट आपको जो है ट्रांसक्रिप्शन का जो समय 50 मिनट दिया जाएगा। 80 शब्द प्रति मिनट आपके शॉर्ट हैंड की डिक्टेशन रहने वाली है। सो आप 18 से लेकर 30 साल तक यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आप ओबीसी हैं, ओबीसी से हैं, तो दोस्तों आप 18 से लेकर 33 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एससी एसटी हैं तो आप 18 से लेकर 35 साल तक अप्लाई कर सकते हैं।
वहीं दोस्तों आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज काफ़ी छूट भी मिलने वाली है। सो आपका काफ़ी गजब का दोस्तों यहाँ पे जॉब जॉब लोकेशन रहने वाला है, स्टेनोग्राफर की पोस्टें हैं और ये आपका फॉर्म रखा गया है। आपका नॉर्मली नाम हो जाएगा, आपका लेटेस्ट फोटोग्राफर हो जाएगा, फोटोग्राफ किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हैं, हिंदी स्टेनोग्राफर या अंग्रेजी स्टेनोग्राफर, वो आपको यहाँ पे जो है फिल करना है। फिर आपका डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा जो दसवीं मार्कशीट में लिखा हुआ है, आपका फादर का या पति का नाम हो जाएगा, आपका जो कम्युनिकेशन का जो एड्रेस हो जाएगा, आप जो अगर शहर कहीं रहते हैं। फिर आपका परमानेंट एड्रेस, आपका जो गांव का, ढाणी का या शहर का जो भी है आप डाल सकते हैं। आपके मोबाइल नंबर हो जाएंगे, आपका फैक्स नंबर अगर है तो ज़रूरी है, नहीं तो आप इस जो आप खाली भी छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी दोस्तों आपके पास सबके पास होता है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर अगर आपके पास कोई टेलीफोन मोबाइल नंबर अगर कोई घर के हैं तो दोस्तों वो भी आप यहाँ पे जो है कम्युनिकेशन के लिए डाल सकते हैं। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे जो है एक सिग्नेचर करना है, जो भी आपके जो सिग्नेचर है यहाँ पे आपको करना है। इसके बाद दोस्तों आपको जो है वाराणसी में जो है इसको साथ में ही लेके जाना है। एड्रेस एक बार आप दोबारा देख लीजिएगा दोस्तों। हम यहाँ पे आपको जो सबसे पहले सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की जानकारी सबसे पहले देते हैं, तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। और 5 दिसंबर 2023 दोस्तों इस डेट को आप भूलना मत, ये वही डेट है जो आपका भविष्य बना सकती है, सो इसको जरूर याद रखिएगा। मिलना है सबको बिल्डिंग वाराणसी के अंदर 5 दिसंबर 2023 को सुबह 11 बजे। सो दोस्तों आज के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर आप अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।